नमस्कार, स्वागत है True Media ज्योतिष विज्ञान में सभी दर्शकों का। आज हम बात कर रहे हैं नारियल से, नारियल के टोने टोटके उपाय के द्वारा से हम अपने जीवन को कैसे खुशहाल कर सकें और जो हमारे जीवन में विघ्न आ रहे हैं, बाधाएं आ रही हैं, हम इन विघ्न बाधाओं से मुक्ति पाकर अपने मनोवांछित परिणाम की ओर कैसे पहुंचें और अपने जीवन को सफल कैसे बनाएं। तो आप नारियल के जो यह उपाय हैं, यह आपको सब कुछ देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और यह समर्थ भी होते हैं, क्योंकि नारियल कोई साधारण वस्तु नहीं है, नारियल कोई साधारण फल नहीं है। नारियल एक विशेष स्थान रखता है, बहुत ज़्यादा शक्ति का स्थान रखता है। इसीलिए हमारे सनातन धर्म में कोई भी पूजा, चाहे वह छोटी हो चाहे बड़ी हो, नारियल के बिना पूजा की कल्पना भी संभव नहीं है। बिना नारियल के अगर हम कोई भी शुभ कार्य करते हैं तो उस शुभ कार्य की शुरुआत, उस शुभ कार्य का श्री गणेश नारियल को फोड़कर ही करते हैं। तो इतना महत्व है हमारे सनातन धर्म में नारियल का। यदि आप शत्रुओं से घिर गए हैं, आपके शत्रु बार बार परेशान कर रहे हैं और आप धन से भी संकट से गुजर रहे हैं, आपको धन की प्राप्ति भी नहीं हो रही है, आप नारियल के द्वारा से चारों के चारों जीवन के जो क्षेत्र हैं, जिसमें यश, धन, वैभव और शांति, इन चारों क्षेत्रों में एक साथ यदि सफलता प्राप्त कर सकते हैं तो वह नारियल है। शनिवार के दिन, प्रत्येक शनिवार को ग्यारह नारियल से हवन किया जाए तो सात शनिवारों के अंदर ही आपको बहुत सफलताएं दिला देंगे। नारियल के उपाय, यदि आप अपने जीवन में बहुत सारी परेशानियों से, बहुत सारी समस्याओं से घिरे हुए हैं। आपको यदि धन का संकट भी सता रहा है, आप धन के संकट से भी जूझ रहे हैं, आप अपने शत्रुओं के द्वारा से रचे गए षड्यंत्रों के बीच में फंसे हुए हैं और आप स्वास्थ्य के दृष्टि से भी आप स्वस्थ भी नहीं रह पा रहे हैं। यथार्थ चारों ओर से आपको समस्याएं घेरे हुए हैं जीवन के अंदर, और जीवन में ऐसी स्थिति आ गई है कि चारों ओर अंधकार ही अंधकार है, चारों ओर अंधकार के सिवा और कुछ दिखाई नहीं दे रहा। कहीं से भी एक सफलता की, एक आगे बढ़ने की कोई किरण नहीं निकल रही है। आप सब कुछ कर कर थक हार चुके हैं और आप उस स्थिति में पहुंच गए हैं कि आपको इन चीज़ों से विश्वास समाप्त हो गया है। तो मैं आपको नारियल का एकमात्र एक उपाय बताता हूँ। अमावस्या की रात्रि को ओम ह्रीम क्रीम श्रीम फट स्वाहा, इस मंत्र को पढ़ते हुए अमावस्या की रात्रि में एक सौ आठ नारियलों से हवन किया जाए तो उस साधक को माँ काली की, माँ सरस्वती की और माता लक्ष्मी की एक साथ सफल आशीर्वाद प्राप्त होता है और उसके जीवन में इन तीनों ही क्षेत्रों में एक साथ सफलता प्राप्त हो जाती है। तो इतना चमत्कारी नारियल माना गया है। नारियल के आगे भी हम बहुत सारे उपाय बताते रहेंगे, क्योंकि एक एपिसोड में नारियल को और इसके उपायों को और नारियल के चमत्कारों को समेटना संभव ही नहीं है। तो आप अगर ऐसी समस्याओं से घिरे हुए हैं तो यह आप नारियल का उपाय अवश्य ही कीजिए। मात्र एक अमावस में की रात में किया गया यह कार्य आपको अगली अमावस्या आने से पहले पहले ही आपके कार्यों में सफलता दिला देगा। इतना चमत्कारी कार्य हो जाता है नारियल से। इसी के साथ हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अगले एपिसोड में हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप हमारा True Media ज्योतिष विज्ञान को लाइक, शेयर, comment करना ना भूलें। ओम नमः शिवाय।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।